एक बार फिर से आपका ok biology में स्वागत है। यहाँ पर एक अन्य अपन ऋणात्मक पारस्परिक क्रिया पढ़ेंगे जिसका नाम है परभक्षण, जिसको Predation भी बोलते हैं। इसको अपन लिखते हैं प्लस माइनस का मतलब एक जाति को फायदा दूसरे को हानि। तो ये एक ऐसी पारस्परिक क्रिया है जिसमें एक जीव दूसरी जाति के जीव को पकड़कर या मारकर भोजन के रूप में खा जाता है। जैसे शेर हिरण को खा गया, तो यहाँ पर शेरण तो शेर तो हुआ परभक्षी और हिरण हो गया उसका शिकार। या हिरण घास पादप को खाता है, घास को खाता है, तो यहाँ पर हिरण हो जाता है परभक्षी और पादप हो जाता है उसका शिकार। तो कहने का मतलब है एक जीव दूसरे को मारकर खा गया तो यह परभक्षण हो गया। तो यहाँ पर जो मारकर खा, खाने वाला है उसको तो फायदा हो रहा है, लेकिन जो मारा गया उसको हानि हुई है। तो यहाँ पर जितने भी मांसाहारी जंतु है या शाकाहारी जंतु है वो परभक्षण के उदाहरण होते हैं। अब ये जो परभक्षण चलता है प्रकृति में, ये क्यों चलता है, इसकी क्या भूमिका है? तो, तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है ये परभक्षण, क्योंकि ये विभिन्न परभक्षियों की क्या भूमिका है हमारे पारितंत्र में, कि ये विभिन्न पोषक स्तरों में ऊर्जा स्थानांतरण के लिए सनाल या नाली या जिसको कॉन्विक्ट के रूप में ये कार्य करते हैं। कैसे? जैसे एक पोषक स्तर से फिर दूसरे पोषक स्तर, फिर तीसरे पोषक स्तर, फिर चौथे पोषक स्तर, इस तरह से भोजन का जो या ऊर्जा का जो प्रवाह हो रहा है, स्थानांतरण हो रहा है, उसमें परभक्षी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, क्योंकि ये ये इसको खाता है, ये इसको खाता है, ये इसको खाता है, तो इस तरह से परभक्षण ही है जिसमें, जिसके कारण से ऊर्जा का स्थानांतरण हो रहा है। दूसरा इसका महत्वपूर्ण भूमिका क्या है कि परभक्षी जीव शिकार समष्टि को कंट्रोल करते हैं या नियंत्रित करते हैं, क्योंकि यदि परभक्षी नहीं होते, मान लीजिए परभक्षी नहीं होते, अगर शेर नहीं होता तो जंगल में हिरण की संख्या बढ़ जाती, अगर हिरण नहीं होते हैं तो पादपों की संख्या बढ़ जाती। तो यदि परभक्षी नहीं होते हैं तो शिकार समष्टि का घनत्व बहुत ज्यादा हो जाता और पारितंत्र अस्थिर हो जाता। अतः स्थिर पारितंत्र बनाए रखने के लिए परभक्षी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तीसरा इसके महत्वपूर्ण भूमिका ये है कि जो कृषि पीड़कनाशी होते हैं, जो पेस्टिसाइड होते हैं, उनके नियंत्रण के लिए, क्योंकि बहुत सारे केमिकल का यूज करते हैं, तो केमिकल का यूज न करके अनेक परभक्षी जीवों का उपयोग जैविक नियंत्रण के रूप में किया जाता है। इसके बाद में एक अन्य इसके जो भूमिका है वो देखिए, परभक्षी स्पर्धी शिकार जातियों के बीच में, यानी परभक्षी और जो स्पर्धी जो शिकार जातियां होती है उसके बीच में जो स्पर्धा होती है उसको तीव्रता को कम करके किसी समुदाय में जातीय विविधता को बनाए रखने में भी सहायता करता है। परभक्षी स्पर्धी शिकार जाति है, स्पर्धी शिकार जाति का मतलब है जो शिकार करने योग्य जो जाति है उनके बीच में स्पर्धा हो रही है, तो वो जब खुद ही लड़ेंगे तो उन, उन, खुद लड़ेंगे तो उनकी तीव्रता बहुत ज़्यादा कम हो सकती है। तो इस परभक्षी क्या करता है, उनका शिकार करके उस समुदाय की जाति विविधता को बनाए रखता है, उसमें मदद करता है। जैसे अमेरिकी प्रशांत तट की चट्टानी अंतर्ज्वारीय क्षेत्र जो इंटरटाइडल जोन होता है उसमें के समुदायों में पाइसेस्टर तारा मछली, पाइसेस्टर तारा मछली है ये, इसका एक ये समूह है पाइसेस्टर तारा मछली का, जो ये महत्वपूर्ण वहाँ का परभक्षी है उस प्रशांत महासागर के तट पर। जब प्रयोगशाला के बाहर किसी मैदान में किए गए प्रयोग में जब एक बंद अंतर्जवारी क्षेत्र से सभी तारा मछली हटा दी गई, मान लो एक के मैदान के अंदर एक इस तरह का अंतर्जवारी क्षेत्र बना लिया गया और उसमें सारी तारा मछलियों को उठा दिया गया, तो अंतर्जवारी स्पर्धा के कारण एक साल में ही जो अकशेरुकी थे उनके दस से ज्यादा जातियाँ विलुप्त हो गई। ये क्यों हुई विलुप्त? क्योंकि उनमें क्या हो गया, इन जातियों के अंदर संघर्ष चालू हो गया, स्पर्धा चालू हो गई, तो ये खुद स्पर्धा के कारण ये विलुप्त हो रहे थे। जबकि तारा मछली क्या करती है, अगर यहाँ रहती तो यहाँ पर इसकी जैव विविधता को ये बचा सकती थी। तो ये था परभक्षण के महत्वपूर्ण भूमिका। इसी तरह से अपन एक और उदाहरण पढ़ते हैं कि 1920 के आरंभ में ऑस्ट्रेलिया में नागफणी लाई गई, देखिए ओपेंसिया, जिसने वहाँ के लाखों हेक्टेयर भूमि पर तेजी से फैलकर तबाही मचा दी। तो हम देखते हैं कि नागफणी एक बार फैलने लग जाती है तो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है। तो अंत में क्या किया क्या गया, जब नागफणी कंट्रोल नहीं हुई तो नागफणी को खाने वाले परभक्षी, जो कि एक प्रकार का सलब कीट होता है, देखिए इसको लाया गया और फिर इसको ऑस्ट्रेलिया में लाया गया, तब इस आक्रामक नागफणी का कंट्रोल किया जा सका। तो यहाँ पर एक प्रश्न बन जाता है कि नागफणी का नियंत्रण कैसे किया जाता है, तो एक सलब कीट के द्वारा, जिसको मोथ भी कहते हैं, उसके द्वारा इसका कंट्रोल किया जाता है। बाकी किसी केमिकल या इसको तोड़ के या गाड़ के या इसको काट कर इसको कंट्रोल नहीं कर सकते। केवल एक कीट है, सलब कीट, उसके द्वारा इसका कंट्रोल किया गया है ऑस्ट्रेलिया में, और यहाँ पर भी अपन ऐसा ही कर सकते हैं। अगला एक प्रश्न है, देखिए कि प्रकृति में जो परभक्षी होता है वो विवेकी यानी प्रूडेंट होता है, क्यों या कैसे? तो देखिए विवेक ही होता है, विवेक यानी समझदार मान लो या सोच समझ कर शिकार करने वाला। तो परभक्षी जैसे शेर होता है तो बड़ा समझदार होता है, विवेकी होता है। तो वो क्यों होता है? क्योंकि प्रकृति में परभक्षी जीव विवेकी प्राणी की तरह व्यवहार करता है। क्योंकि अगर परभक्षी ज्यादा ही दक्ष है और अपने शिकार का अति दोहन करता है तो जल्दी ही शिकार विलुप्त हो जाता है। जैसे मान लीजिए एक हिरण का झुंड है, शेर शिकार करता है, तो शेर एक शिकार करने के बाद उन हिरणों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है, क्योंकि जितना उसको भोजन चाहिए उतना ले लेता है और फिर वो आराम से रेस्ट करता है। तो कहने का मतलब है वो अति दोहन नहीं करता है। तो अगर ऐसा किया गया तो जल्दी शिकार विलुप्त हो जाएगा और फिर भोजन की कमी से परभक्षी भी विलुप्त हो सकता है, क्योंकि जैसे हिरण खत्म हो गई तो फिर शेर भी खत्म हो सकता है, तो उसके जीवन पर भी खतरा है। अतः परभक्षी क्या होते हैं, बड़े सोच समझ कर शिकार करते हैं। परभक्षी जीव प्रकृति में एक विवेकी प्राणी की तरह व्यवहार करता है कि मुझे कितना शिकार करना है, कितना भोजन लेना है। अति दोहन से वो बचता है, अति दोहन नहीं करता है। इसलिए हम कहते हैं कि जो परभक्षी होते हैं वो प्रकृति में विवेकी होता है।
अब देखिए, परभक्षियों से बचाव के बचाव के लिए शिकारी जातियों द्वारा विकसित की गई रक्षा विधियाँ। तो देखिए, जो परभक्षी होते हैं उनसे भी बचाव करना बहुत जरूरी है। तो प्रकृति ने सबको बचाव का अपना तरीका दिया है, चाहे वो कैसा ही जंतु हो, उसको खुद शिकारी शिकार होने से बचने के लिए कोई ना कोई विधि दी है। तो शिकारी जातियाँ ऐसी कौन सी विधियाँ अपनाती है ताकि वो शिकार होने से या परभक्षियों से बच जाए। तो यहाँ पर हम पढ़ेंगे परभक्षण के प्रभाव को कम करने के लिए शिकारी जातियों द्वारा विभिन्न तरह के रक्षा विधियाँ विकसित की गई है। तो पहला देखिए छद्मावरण, या जिसको अपन बोलते हैं गुप्त रूप से रंगीन। तो ये छद्मावरण क्या होता है कि कुछ बहुत सारे कीट हैं या जो मेंढक होते हैं उनकी कुछ जातियाँ क्या करती है, परभक्षी द्वारा आसानी से पहचान किए जाने से बचने के लिए गुप्त रूप से रंगीन या छद्मावरण होती है। तो मेंढक या बहुत सारे कीट होते हैं, उनके शरीर की आवरण है वो इस तरह का कलर्ड हो जाता है कि जो परभक्षी होते हैं उनको पहचाने नहीं पाते हैं। तो उनका जो ये आवरण है, ये जो रंगीन छद्मावरण है, उससे वो शिकार होने से बच जाते हैं। तो ये पहली विधि कौन सी है, रक्षात्मक विधि छद्मावरण। कुछ दूसरे देखिए, कुछ शिकारी जातियाँ विषैली होती है, अतः परभक्षी उनको खाते ही नहीं है, जहरीली होती है। इसी तरह से जैसे मोनार्क तितली है, देखिए इसके शरीर में एक विशेष रसायन पाया जाता है जो परभक्षी के लिए बहुत ही अरुचिकर और खराब स्वाद वाला होता है। तो जब खराब स्वाद आएगा, अरुचिकर होगा, तो परभक्षी इसको क्यों खाएगा? तो ये तितली शिकार होने से बच जाती है। इसी तरह से तितली, ये जो तितली होती है, जो ये रसायन इसमें पाया जाता है, इस रसायन को ये अपनी इल्ली यानी जो कैटरपिलर अवस्था में होती है, ये इसका जो जीवन चक्र की जो कैटरपिलर अवस्था, लार्वा अवस्था होती है, उसमें ये विषैली खरपतवार खाकर प्राप्त करती है। देखिए ये भी इंपॉर्टेंट बात है कि ये तितली जब अपने जीवन की कैटरपिलर लार्वा अवस्था में होती है तो ये जहरीली खरपतवारों को खाती है और फिर इस रसायन को प्राप्त करती है और आगे चलकर अपनी ही सुरक्षा में इस रसायन को काम में लेती है। तो ये भी एक बचाव की या रक्षा विधि है। इसी तरह से पादपों में भी कुछ विधियाँ, रक्षा विधियाँ पाई जाती है। तो पौधों के लिए शाकाहारी प्राणी परभक्षी होते हैं और लगभग 25% कीट पादप भक्षी या फाइटोफेगस होते हैं, अर्थात ये पादप का रस का या पादप के जो अन्य भाग होते हैं या पत्तियाँ होती है, शाखाएँ होती है, कोमल भाग होते हैं, उनको खाते रहते हैं। अतः पादपों में इन परभक्षियों से बचाव के लिए अनेक रक्षा विधियाँ विकसित की है। तो सबसे प्रमुख जो रक्षा विधि है वो होते हैं कांटे। तो कांटे क्या होते हैं? ये रक्षा के सबसे सामान्य आकारिकी साधन है, मॉर्फोलॉजिकल इंस्ट्रूमेंट है। तो कांटों से ही अपनी सुरक्षा कर लेते हैं, जैसे बबूल है, अकेसिया या कैक्टस है या बोगनविलिया है या बहुत सारे खेजड़ी है तो उसमें कांटे पाए जाते हैं तो इन कांटों से अपनी सुरक्षा करते हैं। दूसरा इसका जो तरीका होता है वो होता है विषैले रासायनिक पदार्थों का उत्पादन करते हैं और उसका भंडारण कर लेते हैं। तो अनेक पादप विषैले रासायनिक पदार्थों का उत्पादन व भंडारण करते हैं जो खाए जाने पर शाकाहारियों को बीमार कर देते हैं या उनके पाचन का संदमन करते हैं। पाचन का संदमन मतलब है पाचन की क्रियाविधि को गड़बड़ा देते हैं, उसके उन जंतुओं के जनन को रोक देते हैं या शाकाहारियों को कभी कभी ये मार भी देते हैं। तो इस तरह से पौधे रासायनिक, जहरीले रासायनिक पदार्थों का उत्पादन भी करते हैं अपनी सुरक्षा के लिए। जैसे एक उदाहरण अपन पढ़ते हैं, खेतों में उगने वाला आख, देखिए कैलोट्रोपिस पादप अत्यधिक विषैला होता है और ये एक हृदय ग्लाइकोसाइड यानी कार्डियक ग्लाइकोसाइड उत्पन्न करता है, जो कि जहरीला एक पदार्थ है। अतः पशु इस पौधे को नहीं खाते हैं। लेकिन हम जानते हैं कि और पौधे तो और जानवर तो इसको नहीं खाते हैं, लेकिन बकरी वगैरह इसको खा लेती है। तो बकरी इसको तभी खाएगी जब वो अन्य ऐसे पौधे खाएगी जो इस रसायन को न्यूट्रल कर दे या उदासीन कर दे, तभी बकरी इसको खाती है और इसको सहन कर पाती है। बाकी जानवर इसको नहीं खाते हैं। तो जो अब देखिए, ये जो पौधे होते हैं इन्होंने रक्षा विधियाँ विकसित की है, लेकिन जो इनको खाने वाले जो शाकाहारी है उन्होंने भी ऐसे तरीके अपना लिए हैं कि ये किसी न किसी तरीके से इनको खा लेते हैं। तो वो उनको उदासीन करके पहले से ऐसे कुछ खा लेते हैं कि ताकि वो रसायन उदासीन हो जाता है उनके आंतों में और उनको कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है। तो ये एक तो इसका उदाहरण है कैलोट्रोपिस आग, आग का। अनेक पादपों द्वारा शाकाहारी जानवरों से बचाव के लिए रासायनिक रसायन उत्पन्न किए जाते हैं, जैसे निकोटिन है तंबाकू में, कैफीन है कॉफी में, क्विनिन है या अफीम के अंदर जो मॉर्फिन कोडिन है जैसे एल्कलॉइड है, तो ये सारे एल्कलॉइड जो बनते हैं ये कहीं ना कहीं पौधे में शिकारी जानवरों से बचाव का एक रक्षा विधि के तहत इनका उत्पादन होता है। तो ये थे पौधों में विकसित रक्षा युक्तियां। तो इसको आप लिख सकते हैं और याद कर सकते हैं, इसको लिख सकते हैं आप। Thank you.